आज हमारा lecture 1 है permutation and combination and introduction to probability के ऊपर कुछ बेसिक डेफिनेशंस हैं जिसको हम अंडरस्टैंड करेंगे। अगर हमें ये डेफिनेशन नहीं समझ आएंगी तो हम आगे जो टॉपिक है वो क्लियर नहीं कर पाएंगे। तो जो बेसिक डेफिनेशंस हैं उसको हम पढ़ लेते हैं। Counting, a process of determining the total number of results of an experiment is called counting. जो टोटल नंबर ऑफ रिजल्ट होता है ना किसी भी एक्सपेरिमेंट का, उसे हम कहते हैं काउंटिंग। ठीक है, अब है आउटकम। आउटकम को पहले हम एग्जांपल से समझ लेते हैं, फिर इसकी डेफिनेशन रीड करेंगे। एक, अ, डाइस होता है, हम लूडो खेलते हैं तो डाइस होता है, ठीक है, उसके अंदर 6 फेसेस होते हैं और उसके अंदर जो नंबर होते हैं वो होता है 1 2 3 4 5 एंड 6। ठीक, जब हम डाइस को रोल करते हैं तो हमारे पास 6 पॉसिबिलिटीज़ होती हैं कि 1 2 3 4 5 6 में से कुछ भी आ सकता है, हमें नहीं पता होता, या तो 1 आ सकता है या 2 आ सकता है या 3 या 4 या 5 या 6। ठीक है, तो ये जो हमें मिलता है ना, इसे हम कहते हैं आउटकम, नतीजा जिसे कह लें। तो प्रोबेबिलिटी को समझने के लिए आउटकम और आउटकम को समझने के लिए प्रोबेबिलिटी में रहते हुए ही हमें डाइस की एग्जांपल देखनी होगी। या फॉर एग्जांपल एक कॉइन ले लेते हैं, हमने अपना बनाया हुआ कॉइन ले लिया जिसके वन साइड 1 लिखा हुआ और जिसके सेकंड साइड 2 हमने लिख दिया है फॉर एग्जांपल। ठीक है, हमने खुद का एक कॉइन बनाया। अब जब हम उसको टॉस करेंगे तो ज़रूरी है नहीं है 1 आए, ज़रूरी नहीं है कि 2 आए, कोई भी आउटकम हमें मिल सकता है। ठीक है, अब हम इसकी डेफिनेशन को रीड कर लेते हैं। The result of an experiment are called outcomes और लॉजिकल पॉसिबिलिटीज़। ठीक है, मतलब जो हमने एक्सपेरिमेंट किया उसका जो हमें रिज़ल्ट मिलेगा उसे हम आउटकम बोलेंगे या हम पॉसिबिलिटीज़ कहेंगे। ठीक है, उसके बाद डेफिनेशन है sample point. Every possible outcome is called sample point. मतलब कि जो भी पॉसिबल आउटकम हमें मिलेंगे उन्हें हम कहेंगे सैम्पल पॉइंट। अब सैम्पल स्पेस हम किसे कहते हैं? A set of all sample point और outcomes of an experiment is called the sample space. और सैम्पल स्पेस को डिनोट करते हैं एस से।
हमने अगर आउटकम बहुत अच्छी तरह से समझ लिया तो हमें सैंपल पॉइंट समझने में भी मसला नहीं है और सैंपल स्पेस समझने में भी मसला नहीं है। सैंपल स्पेस हम किसे कहते हैं? सेट ऑफ ऑल। ये जो बात है ना, इसको हमें जहन नशीन करना है। सेट ऑफ ऑल मतलब जो सारे सेट हैं सैंपल पॉइंट और आउटकम्स के एक्सपेरिमेंट के अंदर, उसे हम कहेंगे सैंपल स्पेस। उसके बाद है event. Any subset of an sample space is called an event. Event हम उसे कहते हैं कि फॉर एग्ज़ाम्पल दो मतलब के इवेंट्स हो गए, वो किस तरह से आउटकम्स को हम मिला देते हैं, दो आउटकम को हम मिला दें, थ्री आउटकम को हम मिला दें तो उसे हम इवेंट कहेंगे। फॉर एग्ज़ाम्पल हमने डाइस को रोल किया और हमने कहा अगर आपका इवन नंबर आया तो आप जीत गए, अगर मेरा ऑड नंबर आया तो मैं जीत गई। तो ये जो हो रहा है ना, इसको हम कहेंगे इवेंट। इसके बाद है ट्री डायग्राम। ट्री डायग्राम में क्या होता है? A tree diagram is a device used to list all possibilities of a sequence of events in a systematic, in a systemic way. ठीक, ट्री डायग्राम वो होती है, ऐसी डिवाइस होती है जिस जहां हम लिस्ट बनाते हैं ऑल पॉसिबल इवेंट्स की सीक्वेंस के अंदर और सिस्टमिक वे में। उसके बाद काउंटिंग प्रिंसिपल होता है। काउंटिंग प्रिंसिपल के अंदर दो होता है, एक होता है सम प्रिंसिपल और एक होता है प्रोडक्ट प्रिंसिपल। ठीक, हम सम प्रिंसिपल देख लेते हैं। If A and B are two sets, so order of A union B, order of A plus order of B, this this, इसको हम क्या बोलेंगे? This is known as the sum principle for the union of any two sets. और सेकंड है if A and B are two disjoint set, this is known as the sum principle for disjoint set. ठीक, उसके बाद है प्रोडक्ट प्रिंसिपल। उसके बाद इसके भी वन है, if A and B are two finite sets, if finite number of finite sets, उसको इस तरह से डिनोट करते हैं, राइट। उसके बाद है फैक्टोरियल।
फैक्टोरियल किसे कहते हैं और क्या होता है, इसे हम पढ़ते हैं। The factorial notation was introduced by Christian Krapf, इन्होंने इंट्रोड्यूस करवाई थी। The product of first n natural number. Factorial notation is, इसको ऐसे भी लिखते हैं और ऐसे भी लिखते हैं। Let n be a positive integer. It is usually written in the reverse order. Reverse order क्यों कह रहा है ये? फॉर एग्जांपल हमने टू फैक्टोरियल लिखा है तो हम रिवर्स प्रोसेस करते हैं इसका। टू इंटू वन थ्री लिखा है तो three into two into one, ठीक। एन फैक्टोरियल बराबर होता है n into n minus one whole factorial, या इसको हम इस तरह से भी लिख सकते हैं। अब हम फैक्टोरियल के ऊपर एग्जाम्पल देखेंगे कि क्या होता है। Four factorial divided by three factorial, तो हम फोर को हम इतना ही ओपन करेंगे कि थ्री से थ्री कैंसिल हो जाए, या नहीं भी करेंगे तो बाद में ओपन होने के बाद ये कैंसिल हो ही जाएंगे। अब आपके माइंड में ये सवाल आ रहा होगा कि ज़रूरी है कि हम कैंसिल करने के लिए ऐसा करें? नहीं, आप वैसे भी पूरा सॉल्व कर लें। फोर फैक्टोरियल बराबर होता है four into three into two into one, और थ्री फैक्टोरियल बराबर होता है three into two into one. तो वन से वन कैंसिल, टू से टू कैंसिल, थ्री से थ्री कैंसिल, रिज़ल्ट इज़ फोर, जो कि यहाँ पर है। तो ये हम अपनी आसानी के लिए करते हैं कि थ्री फैक्टोरियल से थ्री कैंसिल हो जाएगा तो हमें कैलकुलेशन में प्रॉब्लम नहीं होगी। इसी तरह हमने नीचे किया है eight factorial divided by six factorial is equal to this.